ना देकर के इस परकार के मुद्दा से जिसमें समाजिक विग्वेस पैदा हो ऐसे मुद्दा से जनता का ध्यान भठकाने का काम कर रहे हैं। आपको बता दे कि अलोक रंजन जाने का है कि तेजश्वी यादव सिर्फ और सिर्फ विद्वेश फैलाने का काम करते हैं। तेजश्वी यादव का समर्थन कर रहे हैं तो उसके जवाब में आलोक रंजन जाने काहा कि स्रियम नितीश कुमार सिर्फ समर्थन इस बात को लेकर करने हैं कि जाती ये घजन गर ना होनी चाहिए। हलाकि ये मसला केंद्र का है लेकिन स्रियम नितीश कुमार चाहते हैं कि जाती के आधार पर गरना हो और इसी मुद्दे को लेकर वो विपक्ष के साथ हैं। लेकिन वो विद्वेश फैलाने का काम नहीं कर रहे हैं लेकिन विपक्ष में बैठे लोग सर्फ और सर्फ विद्वेश फैलाना चाहते हैं। पंदरो साल में उनके समय में क्या सासन था वो आप सब लोग देखें नविकास से मतलब था कुछा संथा परहं था उद्योग था क्या एवस्ता थी और अभी भी उनको ये समझ में नहीं आता है जबकि पंदरो साल से जनता उनको आउट किये हुए है उनको विहार के विकास क के मुद्दा पर जितना ध्यान देना चाहिए ना देकर के इस परकार के मुद्दा से जिसमें समाजिक विग्वेस पैदा हो ऐसे मुद्दा से जनता का ध्यान भटकाने का का में कि मुखमंत्री जी समर्थन कर रहे हैं मुखमंत्री जी आंदोला नहीं कर रहे हैं तो आपको बिता दे कि साथ अगस्त को विपक्ष की तरफ से जाड़ती है जंगर्णा को लेकर प्रदशन हो रहे हैं लेकिन सब के बीच अब खेल मंत्री अलोक रंजन जानी स्राफ सब्दों में कह दिया है कि तिजश्वी यादव सिर्फ नफरत फैलाने का काम करते हैं और यही कारन है कि वो नए नए मुद्धे ढून रहे हैं और जो साथ अगस्त को उनकी तरफ से प्रदशन किया जाएगा उस प्रदशन में सिर्फ और सिर्फ तिजश्वी यादव का एक ही उद्देश है कि इस के माध्यम से वो जन्दा के बीच विद्धोष फैलाने का काम करेंगे हाला कि जन्दा ने तो उन्हें 15 साल पहले ही आउट कर दिया था लेकिन आज मी ते जश्वी यादव नफरत फैलाने का काम कर रहे हैं फिलाल कि इतना ही जादा अफडेट के लिए आप बने रहे हैं न्यूस फो नेशन के साथ नमस्कार